जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SHARMA FANTASY GROUP में। इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे फैन कोड E C S T ten के आज के फर्स्ट मैच के बारे में। यह मैच आरसीसी और आरसी के बीच खेला जाएगा। बता दूं दोस्तों, यह जो मैच है यह मैच दोपहर को 12 बजे से स्टार्ट होगा। और दोस्तों बता दूं, यदि आप टी टेन फॉलो करते हो तो आपको मालूम होगा जो टी टेन का जो टॉस होता है वो एक घंटा पहले हो जाता है। That means दोस्तों ग्यारह बजे इसका टॉस हो जाएगा और मेरा जो फाइनल टीम होगा इस मैच से रिलेटेड वो मैं आपको ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पर टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दूंगा। तो दोस्तों यदि आप नए हो और फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो तो दोस्तों आप टेलीग्राम के साथ जुड़ जाना बहुत इंपॉर्टेंट है। जो भी मैं आपको फाइनल टीम वहाँ प्रोवाइड करूँगा उसके साथ दोस्तों आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लेना। देखो इस वीडियो में जो मैं आपको टीम बताऊंगा वही फाइनल टीम है, लेकिन बाई चांस इस वीडियो वाला टीम में कोई भी चेंजेज हो खिलाड़ी का तो दोस्तों आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना और वहाँ पर देख लेना मैंने उस खिलाड़ी के जगह पर किसको पिक किया है और उस टीम के साथ दोस्तों आप ज्वाइन कर लेना कॉन्टेस्ट। चलिए दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं इस मैच में आपको कौन सा कॉन्टेस्ट खेलना चाहिए। मैं पहले ये बता दूं दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको टोटल तीन कॉम्बिनेशन प्रोवाइड करूंगा। एक कॉम्बिनेशन दोस्तों ग्रैंड लीग का रहेगा, एक कॉम्बिनेशन दोस्तों हेड टू हेड के लिए तीन मेंबर के लिए और स्मॉल लीग के लिए रहेगा, और एक कॉम्बिनेशन दोस्तों आप मिनी जीएल में यूज कर सकते हो। और जो भी दोस्तों मैं आपको स्मॉल लीग का भी कॉम्बिनेशन बताऊंगा उसको दोस्तों आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों आप लोग ग्रैंड लीग जरूर खेलना इस वाले मैच में। ग्रैंड लीग दोस्तों आपको उनचालीस वाला दिख जाएगा और हेड टू हेड जितना वाला आप खेल सकते हो दोस्तों खेल सकते हो। बजट का दोस्तों ध्यान रखना, जो भी आपका बजट रहे उसके हिसाब से हेड टू हेड का कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना या मिनी जीएल का कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना। तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे आपको टोटल तीन कॉम्बिनेशन देखने को मिल रहा है। फर्स्ट कॉम्बिनेशन दोस्तों स्मॉल लीग का है, team number one. Team number two को दोस्तों आप टेन मेंबर और मिनी जीएल में यूज कर सकते हो, और जो टीम नंबर थ्री है ये सिर्फ और सिर्फ दोस्तों ग्रैंड लीग के लिए है। तो ये बात का दोस्तों ख्याल रखिएगा। और जो भी दोस्तों मैं आपको स्मॉल लीग का टीम बताऊंगा, टीम नंबर वन और टीम नंबर टू को दोनों को दोस्तों आप ग्रैंड लीग में यूज करना, हंड्रेड परसेंट बहुत ही सही रिजल्ट आएगा। तो अब हम लोग बात करते हैं कि ये मैंने कॉम्बिनेशन कैसे चूज किया है। दोस्तों कॉम्बिनेशन बताने से पहले मैं आपके साथ कुछ मैच डिटेल शेयर कर देता हूं जो आपको काफ़ी हेल्प करेगा खुद से यदि आप टीम बना रहे हो तो दोस्तों ये बात का ख्याल रखना। मैच डिटेल में दोस्तों सबसे पहले जान लो, ये जो मैच हो रहा है ये मैच हो रहा है रोमा क्रिकेट ग्राउंड में। यहाँ का दोस्तों आज का जो विकेट है वो दोस्तों आपको मैक्सिमम पेसर को बहुत ज़्यादा फे, फेवर करेगा। बैटिंग फ्रेंडली रहेगा लेकिन दोस्तों मैक्सिमम बैट्समैन को उतना फेवर नहीं कर रहा है ये ग्राउंड। एवरेज स्कोर दोस्तों आज के मैच में आपका 94 और 110 के बीच में रहेगा। इससे ज़्यादा दोस्तों बहुत ही कम चांस है। हाँ, इससे कम हो सकता है एवरेज स्कोर, लेकिन दोस्तों इससे ज़्यादा का कम चांस है। तो ये चीज़ का दोस्तों ध्यान रखना यदि आप कॉम्बिनेशन बना रहे हो। बात करें दोस्तों दोनों टीमों का हेड टू हेड रिकॉर्ड, तो दोस्तों दोनों के बीच में अभी तक हेड टू हेड में दो मैच हुए हैं और दोस्तों दोनों मैच में आरसीसी ने मैच विन किया है। आरसी ने एक भी मैच विन नहीं किया है दोस्तों, आरसीसी ने दोनों मैच विन किया है। तो आप ट्राई कर सकते हो आरसीसी को फेवर करने का, क्योंकि आरसीसी का दोस्तों जो ऑलराउंडर सेक्शन है और जो बॉलिंग सेक्शन है बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है एज कंपेयर टू आरसी।
तो ये बात का दोस्तों ध्यान रखना है। स्मॉल लीग में छः पाँच का कॉम्बिनेशन बहुत ही सही है और ग्रैंड लीग में यदि आप आरसी को फेवर करके टीम बनाना चाहते हो सात चार का कॉम्बिनेशन या छः पाँच का कॉम्बिनेशन, तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको वो भी शेयर करूंगा कि किस तरीका से आप आरसी को फेवर करके ग्रैंड लीग में टीम बना सकते हो। क्योंकि देखो टी टेन का मैच है, टी टेन में दोस्तों कोई भी टीम मैच विन कर सकती है, लेकिन ज़्यादा फेवर आप ट्राई करना है स्मॉल लीग में आरसी को फेवर करके बनाने का। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं इस मैच में आप कैसे कॉम्बिनेशन चूज करोगे। दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन से आपके पास एक बेहतरीन ऑप्शन है रेला गोडागे, इन्हीं के साथ आपको जाना है। नीचे दोस्तों आपको कोई भी बेहतर ऑप्शन नहीं मिलेगा। इस टूर्नामेंट में दोस्तों अभी तक आठ मैच खेले और इन्होंने पच्चीस के एवरेज से पॉइंट दिया है। बैटिंग सेक्शन से दोस्तों प्रभात मेरे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक हो जाते हैं और साथ ही साथ नीचे दोस्तों डैन कैबरी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये दोस्तों मेनली आपको बैटिंग से पॉइंट देंगे और मे बी प्रभात कभी कभी दोस्तों ये आपको एक से दो ओवर बॉलिंग भी कराते हैं, लेकिन दोस्तों मेनली टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं। इन्होंने दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक आठ मैच खेले और दोस्तों तैंतीस के एवरेज से इन्होंने फैंटेसी पॉइंट दिया है। वहीं दोस्तों डैन कैबरी ने अभी तक इस टूर्नामेंट में आठ मैच खेला और इन्होंने तीस के एवरेज से इस टूर्नामेंट में अभी तक फैंटेसी पॉइंट दिया है। ए हमजा दोस्तों बहुत ही अच्छे बॉलर है, लेकिन बैटिंग से आपको ये पॉइंट नहीं देंगे। अभी के लिए दोस्तों मैं इन्हें ड्रॉप कर रहा हूं, लेकिन आप इन्हें ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में कर सकते हो। अस्सी परसेंट दोस्तों सिलेक्शन परसेंटेज है, तो काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। आर अहमद को दोस्तों सिर्फ और सिर्फ आप लोग ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, स्मॉल लीग में उतना सही ऑप्शन नहीं है। हम लोग नीचे से दोस्तों आई अमित के साथ जा रहे हैं। आई अमित दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक मात्र पाँच ही मैच खेले हैं, लेकिन दोस्तों पाँच मैच में इनका तैंतालीस का एवरेज है फैंटेसी पॉइंट देने में, तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसलिए मैं इनके साथ जा रहा हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन से दोस्तों मेरे फर्स्ट इंपॉर्टेंट पिक हो जाए। फर्स्ट ऑप्शन होंगे मेरे नथांडे। क्यों होंगे दोस्तों इस टूर्नामेंट में इन्होंने अभी तक आठ मैच खेला है और दोस्तों आठ मैच में पचास के एवरेज से इन्होंने फैंटेसी पॉइंट दिया है। बॉलिंग भी करते हैं और बैटिंग दोस्तों टॉप ऑर्डर में करने आते हैं, इसलिए दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक है। कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप इन्हें कर सकते हो। नीचे दोस्तों मैं डी मार्क के साथ जा रहा हूँ, बहुत ही अच्छे ऑलराउंडर है, बॉलिंग बैटिंग दोनों करते हैं, इसलिए मैं इनको रख रहा हूँ अपने टीम में। और एस अली दोस्तों आरसी टीम के बैकबोन है, एस अली को तो ड्रॉप कर ही नहीं सकते हो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आरसी के लिए, बॉलिंग बैटिंग दोनों करते हैं। लास्ट ऑप्शन में दोस्तों मैं जा रहा हूं अभी के लिए कालू गामे के साथ, लेकिन जेड एजाज भी दोस्तों इस टूर्नामेंट में अच्छे फॉर्म में दिखे, लेकिन दोस्तों कालू गामे ने अभी तक मात्र चार मैच खेला है और चौहत्तर के एवरेज से इन्होंने दोस्तों फैंटेसी पॉइंट दिया है, तो समझ सकते हो कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। कोई बैट्समैन यदि आपको चौहत्तर पॉइंट प्रत्येक मैच में दे रहा है फैंटेसी में, तो कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कैप्टन वाइस कैप्टन भी दोस्तों आप इन्हें कर सकते हो। और यदि दोस्तों आज के मैच में केलू वाला खेलते तो इन्हें आप हंड्रेड परसेंट ट्राई करना। इन्होंने अभी तक चार ही मैच खेला है और इन्होंने भी दोस्तों सत्तावन के एवरेज से दोस्तों फैंटेसी पॉइंट दिया है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। खेले तो आप ट्राई कर सकते हो, क्योंकि पिछले दो तीन मैच से ये नहीं खेल रहे हैं, इसलिए दोस्तों मैं अभी इनको नहीं रख रहा हूँ। टॉस के बाद दोस्तों यदि खेलते हैं तो आप दोस्तों चेक कर लेना टेलीग्राम पे मैं इनके साथ किस तरीका से कॉम्बिनेशन बनाया हूँ और वो कॉम्बिनेशन मैं आपके साथ शेयर भी करूँगा टेलीग्राम पे। अभी दोस्तों मैं रख लेता हूँ कालू गामे को टीम में। बॉलिंग सेक्शन से पी समर्ज, एम मोटानी और नीचे से दोस्तों मैं एक और लूँगा ऑप्शन में दमिका। तीन दोस्तों बॉलिंग सेक्शन में यही तीन बेहतरीन ऑप्शन है। ज़्यादा दोस्तों आप लोग ट्राई मत करना। हाँ, एक और ग्रैंड लीग में ट्राई करना चाहते हो तो दोस्तों आप बादर को कर सकते हो। दो ही मैच खेले और दोनों मैच दोस्तों इन्होंने आरसीसी के अगेंस्ट खेला था और दोनों मैच में दोस्तों इन्होंने बेहतरीन बॉलिंग किया था। दो मैच में इनका दोस्तों एवरेज निकाले तो इन्होंने 55 के एवरेज से दोस्तों फैंटेसी पॉइंट दिए। तो ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक हो जाते हैं। बट बट दोस्तों स्मॉल लीग में मैं अभी के लिए दमिका के साथ जा रहा हूँ। कैप्टन वाइस कैप्टन बहुत ही सिंपल है दोस्तों। कैप्टन दोस्तों आपके स्मॉल लीग में नथांडे होने चाहिए और वाइस कैप्टन दोस्तों आप कालू गामे को कर सकते हो। थोड़ा सा आप दोस्तों डिफरेंट जाना चाहते हो तो वो भी मैं आपको नेक्स्ट वाले कॉम्बिनेशन में बताऊंगा। बट दोस्तों स्मॉल लीग में आप यही दोनों को ट्राई करना as a captain vice captain. अभी के लिए दोस्तों ये रहा हम लोग का फाइनल स्मॉल लीग का टीम। इस टीम में से मैं कोई भी चेंजेस करूंगा तो दोस्तों आप लोग प्लीज़ टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना और वहां पे देख लेना मैंने क्या चेंजेस किया है और उसके अकॉर्डिंग दोस्तों आप अपना टीम रख सकते हो। अभी के लिए दोस्तों आप इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लो। हम लोग बात करते हैं टीम नंबर टू के बारे में। दोस्तों टीम नंबर टू आप मिनी जीएल में भी यूज कर सकते हो और ग्रैंड लीग में भी दोस्तों आप यूज कर सकते हो। इस टीम में मैंने क्या डिफरेंस चूज किया तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपको बैटिंग सेक्शन से मैंने इस वाले टीम में केबरी को हटा के ए हमजा सेकेंड को चूज किया है। हमजा दोस्तों आपको मेनली बॉलिंग से पॉइंट देंगे, बैटिंग से ज़्यादा पॉइंट आप इनसे नहीं उम्मीद रख सकते हो। हाँ, बॉलिंग से दोस्तों बहुत पॉइंट देंगे। अभी तक दोस्तों इनका एवरेज निकालो तो दोस्तों उनतीस के एवरेज से इन्होंने फैंटेसी पॉइंट दिया है, तो काफ़ी अच्छे बॉलर है। यदि आप मिनी जीएल खेल रहे हो तो थोड़ा सा डिफरेंट जाना दोस्तों जरूरी है और ऐसे भी 80 परसेंट सिलेक्शन परसेंटेज है, तो दोस्तों आप इन्हें ग्रैंड लीग और मिनी जीएल में यूज कर सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा आपको डिफरेंट मिल रहा है। यदि दोस्तों आप कलुगामे के साथ जाना चाहते हो मिनी जीएल में तो दोस्तों फ्री हो, हंड्रेड परसेंट जा सकते हो, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट जाना चाहते हो तो डी मर्क दोस्तों बहुत ही सही ऑप्शन है। टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेंगे और दो ओवर आपको बॉलिंग से करके देंगे। तो दोस्तों इस टीम का भी आप स्क्रीनशॉट ले लो और दोस्तों कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लो। अब हम लोग बात करते हैं आज के आखिरी कॉम्बिनेशन के बारे में। दोस्तों ये कॉम्बिनेशन मैंने आरसी को फेवर करके बनाया है, आपको दिख सकता है मैंने आरसी को इस कॉम्बिनेशन में छः प्लेयर को रखा है और आरसीसी के पांच प्लेयर को रखा है। यदि दोस्तों आप आरसीसी को फेवर करके ग्रैंड लीग में टीम रखना चाहते हो तो दोस्तों ऊपर का वन नंबर टीम और टीम नंबर टू दोनों को दोस्तों आप ग्रैंड लीग में भी यूज कर सकते हो as fair to RCC.
लेकिन दोस्तों यदि आप आरसी को फेवर करना चाहते हो तो इस कॉम्बिनेशन के साथ आप ग्रैंड लीग में सिर्फ जाना, स्मॉल लीग में दोस्तों मैं नहीं कहूँगा, ग्रैंड लीग में इस कॉम्बिनेशन को यूज कर सकते हो। इसमें दोस्तों मैंने जो भी आरसी के टॉप प्लेयर है उनको अपने टीम में रखा है। तो दोस्तों ये भी कॉम्बिनेशन का आप स्क्रीनशॉट ले लो और यदि आप आरसी को फेवर करके टीम रखना चाहते हो तो इस टीम के साथ आप दोस्तों कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लो और वेट करना टॉस का। टॉस के बाद दोस्तों कोई भी चेंजेज होता है तो दोस्तों आप टेलीग्राम के साथ जुड़ जाना। मैं एक बार फिर से बता रहा हूँ, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और दोस्तों कमेंट सेक्शन का जो फर्स्ट वाला कमेंट होता है वहां पर भी आपको लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों ज्वाइन कर लेना। और दोस्तों अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करना और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों नोटिफिकेशन का घंटी दोस्तों जरूर बजाना। फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट टी टेन के वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।